कंप्यूटर प्रोग्राम के फंडामेंटल्स में पहले हमने इवेंट्स और इवेंट हैंडलर्स को समझा और अब हम डिफरेंट टाइप्स के वेरिएबल्स को समझ रहे हैं। फाइनली जो फिफ्थ टाइप का वेरिएबल है वो है एरे, और एरे जो है वो इसेंशली एक लिस्ट ऑफ वेरिएबल्स है, यानी कि instead of creating five six different variables हम एक लिस्ट बना देते हैं और, और उस लिस्ट में हम जो भी हम वेरिएबल चाहते थे पाँच छः वेरिएबल्स को एज अ कंबाइंड लिस्ट देख सकते हैं। तो हम एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं जिसमें हम एक एरे या लिस्ट ऑफ वेरिएबल्स बनाएंगे, जिसमें फॉर एग्जांपल हम फ्रूट्स के नाम लिख सकते हैं और फिर हम जितनी बार micro:bit को शेक करेंगे वो हमारे को एक डिफरेंट फ्रूट का नाम बताएगा। तो फॉर एग्जांपल लेट्स से आप कोई गेम बनाना चाहते थे जिसमें आप चाहते थे कि जितनी बार micro:bit शेक हो उतनी बार कोई नई आउटकम आए, तो आप डिफरेंट आउटकम्स की एक लिस्ट बना सकते हो, एरे बना सकते हो और शेक में फिर डिफरेंट वैल्यूज़ जो हैं वो जनरेट हो जाएंगी। तो मैं पहली वाली ये डिलीट कर रहा हूँ। तो हम अब चाहते क्या हैं कि जब हमारा प्रोग्राम शुरू हो तो एक एरे इनिशियलाइज हो। तो एरे की कमांड जो है वो फिर से एडवांस में जाके आपको मिलती है Arrays, और मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट लिस्ट बनाना चाहता हूँ, न्यूमेरिकल लिस्ट नहीं, टेक्स्ट लिस्ट बनाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ और मैं इसका नाम बदल सकता हूँ, तो टेक्स्ट लिस्ट के बदले मैं एक न्यू वेरिएबल बना रहा हूँ। लेट्स से मैं उसका नाम देता हूँ फ्रूट लिस्ट, और फ्रूट लिस्ट में हम मल्टीपल वैल्यूज़ डालना चाहते हैं। तो हम कह रहे हैं कि first is let's say apple, second is banana, third is cherry. और अगर हम और ऐड करना चाहें लिस्ट में तो ये प्लस दबा सकते हैं हम, तो प्लस में फिर हमारे को और यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं। तो let's say plum, let's say एक और मैंगो। हमारा एक फ्रूट लिस्ट नाम का एरे तैयार हो गया है जिसमें हमारे पास पांच so to speak alphanumeric variables हैं। तो rather than creating five different alphanumeric variables हमने एक एरे बना के इनको यहाँ पे एज अ लिस्ट डाल दिया है। अब हम क्या चाहते थे कि ऑन शेक जितनी बार हम micro:bit को शेक करें रैंडम पे यहाँ से कोई हमारे को वैल्यू मिले। तो अगेन अगर मैं Arrays में वापस जाता हूँ तो Arrays में बहुत आ, अंदर बहुत पावरफुल कमांड्स हैं, पर अभी मैं आ, क्या चाहता हूँ कि just get a random value, और मैं इसको शो करना चाहता हूँ। ये अल्फ़ा न्यूमेरिक वैल्यू है, तो इसको शो करने के लिए बेसिक में जाके मैं यहाँ से शो स्ट्रिंग की कमांड ला रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ get a random value, but ये लिस्ट बदल गई है तो बी केयरफुल, जो भी आपने लिस्ट यहाँ लगाई है यही लिस्ट होनी चाहिए। तो मैं यहाँ से करेक्ट लिस्ट सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये मेरा प्रोग्राम है कि पहले इनिशियलाइज हो एक एरे कॉल्ड फ्रूट लिस्ट जिसके ये कंपोनेंट्स हैं, और उसके बाद जितनी बार हम micro:bit को शेक करें तो इस एरे से रैंडम पर हमारे को कुछ वैल्यू मिले। तो ये अगर मैं यहाँ पर इसको फुल स्क्रीन करके मैं शेक दबाता हूँ तो मेरे को पहली बार वैल्यू मिली प्लम। फिर से मैंने शेक दबाया तो नेक्स्ट टाइम रैंडम पे मुझे वैल्यू मिली मैंगो, और उसके बाद अगर मैं फिर से तो मेरे को थर्ड टाइम रैंडम पे मिली बनाना। सो बेसिकली ऑन शेक जितनी बार मैं शेक दबा रहा हूँ उतनी बार जो भी हमने एरे बनाया था उसमें जो भी हमने अंदर वैल्यूज़ डिफाइन करी थी वो एट रैंडम जनरेट हो जाती हैं। एरे वेरिएबल में एक इंपॉर्टेंट समझने वाली बात है कि जो Arrays में आइटम्स हैं उनकी एक लोकेशन वैल्यू है जिसको इंडेक्स कहते हैं। तो अगर हम कहें कि एप्पल जो है वो उसकी इंडेक्स वैल्यू क्या है, तो एप्पल फर्स्ट आइटम है, पर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इंडेक्स जो है वो ज़ीरो से शुरू होता है। तो इस लिस्ट में अगर हमें एप्पल को कॉल करना है तो हम कहेंगे कि ये आइटम नंबर ज़ीरो है, नॉट आइटम नंबर वन। तो ये आइटम ज़ीरो है, फिर आइटम वन, फिर आइटम टू, फिर आइटम थ्री, फिर आइटम फोर। तो इस एरे में हमारे पास पांच आइटम हैं, पर इंडेक्स वैल्यू जो है वो ज़ीरो से फोर तक जाएगी। तो ये समझने के लिए अगर मैं वापस Arrays में जा रहा हूँ और यहाँ से मैं ये कमांड ला रहा हूँ कि इसको डिलीट करके मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि on shake in this array called fruit list get the value at index equal zero. तो अब अगर मैं यहाँ पे शेक करता हूँ तो हमारे को ज़ीरो इंडेक्स पे एप्पल मिल रहा है, और अगर मैं यहाँ कह रहा हूँ कि show me the value at index equals one तो हमारे को बनाना मिल रहा है। और अगर हमें लास्ट आइटम इसमें चाहिए तो उसकी इंडेक्स वैल्यू जो है वो पांच आइटम्स हैं पर इंडेक्स वैल्यू उसकी फोर है। तो मैं अगर यहाँ कहता हूँ कि इंडेक्स वैल्यू फोर और फिर मैं ये ऑन शेक करता हूँ तो मुझे जो नंबर फाइव आइटम है जिसकी इंडेक्स वैल्यू फोर है मैंगो, वो मिलता है। और अगर मैं यहाँ कहता हूँ कि show me the value at index equals five, तो इंडेक्स यहाँ फाइव है ही नहीं, क्योंकि index can only in this list index is only from zero to four. तो अगर मैं इंडेक्स वैल्यू फाइव बोलता हूँ और फिर ये शेक करता हूँ तो मुझे ये अनडिफाइंड एरर मिल जाता है, क्योंकि इस एरे में इंडेक्स वैल्यू फाइव पर कुछ है ही नहीं, there is no value there. तो ये एक समझने वाली बात है कि जो आइटम्स हैं उनकी इंडेक्स वैल्यू है और index value zero one two three four इस तरीके से ज़ीरो से शुरू होती है।
और ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत पावरफुल कॉन्सेप्ट है, क्योंकि इसमें हम ये बॉदर नहीं करते हैं कि उस लिस्ट के अंदर क्या था। हम simply by using the index value हम अपने एरे में चेंजेस ला सकते हैं। तो अगर मान लीजिए कि uh, आप ये एरे की कमांड यूज़ कर रहे थे to create let's say a quiz, और आप चाहते हैं कि जब फर्स्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो रिप्लेस हो जाए, तो ये करने के लिए हमें यहाँ पे जाके पूरा क्वेश्चन चेंज नहीं करना है। All we have to say is take item with index value zero and change it with something whatever we want. So let's say अगर हमारे को ये कहना था कि जो आइटम नंबर ज़ीरो है जिसकी इस वक्त वैल्यू है एप्पल, हम उसको पहले एप्पल दिखाना चाहते हैं और फिर उसको चेंज करके ग्रेप दिखाना चाहते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ ऑन बटन ए प्रेस्ड ला के Arrays में जाके मैं यहाँ कह रहा हूँ कि modify, modify what, modify fruit list, ये जो हमारी एरे का नाम है फ्रूट लिस्ट, कि इस फ्रूट लिस्ट एरे में जो भी वैल्यू ज़ीरो थी जब हम बटन ए दबाएँ, यानी कि इंडेक्स ज़ीरो पे जो भी चीज़ थी जो यहाँ पे एप्पल है, उसको हम यहाँ चेंज कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ ग्रेप कहना चाहते हैं तो फिर मैं यहाँ टेक्स्ट में जाके ये स्ट्रिंग ला रहा हूँ और मैं यहाँ इसको कह रहा हूँ ग्रेप, और यहाँ मैं कह रहा हूँ कि show me the value zero. तो जब मैं पहली बार इसको शेक करता हूँ तो मुझे ये एप्पल दिखा रहा है, क्योंकि इस वक्त इंडेक्स वैल्यू ज़ीरो में एप्पल स्टोर्ड है। पर जब मैं बटन ए दबाऊंगा तो ये कमांड एग्जीक्यूट हो जाएगी और इंडेक्स वैल्यू ज़ीरो ग्रेप हो जाएगा। तो अगर मैं जब ए दबा रहा हूँ और फिर शेक कर रहा हूँ तो अब मुझे यहाँ आउटपुट मिल रही है ग्रेप। और अगर मैं अपना micro:bit रीसेट कर देता हूँ, क्योंकि हमने यहाँ कहा है ऑन स्टार्ट, तो अब ये रीसेट होके वापस यही लिस्ट हो गई है। तो अब अगर मैं यहाँ पे ऑन शेक दबाता हूँ तो मुझे फिर से एप्पल मिलता है, और अगर मैं ए कमांड दबाता हूँ तो अगेन ये वाली कमांड एग्जीक्यूट हो गई है, इंडेक्स ज़ीरो जो है वो ग्रेप हो गया है, और इसलिए अगर अब मैं शेक दबाता हूँ जो आउटपुट है वो ग्रेप हो जाती है। तो यहाँ मेरा कहने का मतलब है कि ये जो Arrays हैं ये इस तरीके से बहुत पावरफुल हैं, क्योंकि हम एक लिस्ट है, मान लीजिए कंपोनेंट्स की लिस्ट थी आपके पास इन्वेंट्री में, और आप कंपोनेंट्स को चेंज करना चाहते थे एज एंड when कोई चीज़, कोई कंपोनेंट वहाँ से हिल रहा था, तो आप चेंज कर सकते हो। या जैसा मैंने कहा कि क्विज़ बना रहे हो और क्विज़ के क्वेश्चंस को इंडेक्स से आप चलाना चाहते हो, तो ये बहुत पावरफुल कमांड्स हैं। तो इसी तरीके से अगर एरे में आप जाओ तो यहाँ पे और भी कमांड्स हैं। एम्प्टी एरे से आप पूरा का पूरा array at a touch of a button clear कर सकते हो, जितने भी उसके अंदर आइटम्स हैं। लेंथ ऑफ द एरे हमें बता देगा कि उसके अंदर आइटम्स कितने थे। गेट अ पर्टिकुलर वैल्यू, ये मैंने अभी आपको दिखाया। Get and remove the value, remove the last value from the list, remove the first value from the list, और गेट रैंडम वैल्यू जो हमने यूज़ करी। और इसी तरीके से हमारे पास मॉडिफाइंग की बहुत सारी कमांड्स हैं कि in a particular array at a particular index location हम चेंजेस ला सकते हैं। और हम उल्टा भी कर सकते हैं कि हम किसी भी लिस्ट में हम ये कहें कि उस लिस्ट में हम कहें कि एप्पल है और मुझे उसकी वैल्यू बताओ कि क्या है। तो अगर मैं ये लेकर आता हूँ तो मैं यहाँ पर अगर ये कमांड डाल रहा हूँ और मैं यहाँ कहता हूँ लेट्स से चेरी, तो चेरी जो है उसकी इंडेक्स वैल्यू क्या है, ज़ीरो पे एप्पल, वन पे बनाना, इंडेक्स वैल्यू टू पे चेरी। तो यहाँ पे अगर मैं शेक कर रहा हूँ तो मुझे वो बता रहा है कि इस लिस्ट में जो चेरी नाम का आइटम है उसकी इंडेक्स वैल्यू टू है। सो, इस तरीके से Arrays जो हैं वो मल्टीपल वेरिएबल्स को एक साथ हमें डील करने में uh, सहायक होते हैं और इसलिए ये एक बहुत पावरफुल कमांड है। तो आई होप आपको एरे वेरिएबल समझ में आया और पिछले वीडियोस में जो हमने डिफरेंट टाइप के वेरिएबल्स देखे थे, न्यूमेरिक वेरिएबल, स्ट्रिंग या अल्फा न्यूमेरिक वेरिएबल, बूलियन वेरिएबल जिसकी वैल्यू केवल ट्रू या फॉल्स हो सकती है, स्प्राइट वेरिएबल जो कि micro:bit का स्पेशल वेरिएबल है, और Arrays या लिस्ट। तो आई होप आपको ये सारे वेरिएबल समझ में आए। तो ये जो MakeCode फॉर micro:bit को यूज़ करते हुए हम कंप्यूटर प्रोग्रामिंग फंडामेंटल समझ रहे हैं, इस वीडियो सीरीज़ में हम नेक्स्ट वीडियो में कंडीशनल स्टेटमेंट्स को समझेंगे।